Hello students, how are you all? I hope all of you fit and fine. And आज हम डिस्कस करने वाले हैं त्रिकोणासन के बारे में। त्रिकोणासन हाइट इंक्रीज आसन भी माना गया है, हाइट बढ़ाने में हेल्प करता है, चिल्ड्रंस को ज़रूर करना चाहिए। आजकल हम देखते हैं कि हाइट ज़्यादा नहीं जाती बच्चों की, खासकर गर्ल्स में ये प्रॉब्लम देखी जाती है। तो स्टार्टिंग से ही ये आसन बच्चों को सिखाना चाहिए। घर पे भी आप लोग आसानी से करवा सकते हैं ये आसन, और सारे ही योगासन आप घर पे कर सकते हैं, क्योंकि योगासन करते टाइम कोई एक्स्ट्रा इक्विपमेंट या एक्स्ट्रा ग्राउंड की ज़रूरत नहीं होती। घर में आप आसानी से योगासन कर सकते हैं और उस आप उससे अपने लाभ ले सकते हैं। तो प्रोसीजर क्या है त्रिकोणासन का? सबसे पहले तो आपको खड़े होना है, अपनी दोनों टांगों को खोल के। First of all stand with your legs apart. आप अपनी टांगें खोल के खड़े हो जाएंगे। फिर क्या करना है आपको, अपने दोनों बाजू ऊपर उठाने हैं, साइड वर्ड ऊपर उठाने हैं। आप अपने शोल्डर लेवल तक दोनों बाजू लेके जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, आप बेंट होंगे और आपकी बाजू साथ में नीचे आएगी। अगर राइट साइड आप बेंट हो रहे हैं तो राइट आर्म आपकी नीचे आएगी। उस सिचुएशन में आपका घुटना स्ट्रेट रहेगा और आपकी जो लेफ़्ट आर्म है वो स्ट्रेट रहेगी। ऊपर की तरफ आप देखेंगे, लेफ़्ट आर्म की तरफ अगर आप राइट साइड बेंट हो रहे हैं, और राइट हैंड की फिंगर से आप अपने पाँव की उंगलियां टच करेंगे और वहाँ पर आप वन टू फाइव काउंट करेंगे, यानी होल्ड करेंगे उस पोज को। नेक्स्ट आपको उसका अल्टरनेट करना है। आप लेफ़्ट साइड बेंट हो और ऐसे ही लेफ़्ट हैंड की फिंगर्स से लेफ़्ट फिट की फिंगर्स को टच करें और वन टू फाइव काउंट करें, यानी वहाँ पे होल्ड करें उस पोज को। तो ये आपका प्रोसीजर है त्रिकोणासन करने का। Now we will discuss benefits of Trikonasana. यह leg, knee, arms and chest को पावरफुल कर बनाता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करता है और हमारे जो पेट के मसल्स हैं उनको भी अच्छे से टोन देता है। नेक्स्ट है हमारा जो सिस्टम होते हैं हमारे, <clears throat> जैसे हमारा बॉडी और माइंड का कॉम्बिनेशन होना चाहिए, तो उसके संतुलन में हेल्प करता है, माइंड और बॉडी के कोऑर्डिनेशन में हेल्प करता है, इम्प्रूव करता है। It reduce stress, anxiety, back pain and sciatica. Next, it has been increasing height. आजकल हाइट वाली प्रॉब्लम के लिए जो आसन हम बता रहे हैं आपको, तो वो आप कंटिन्यूसली अपने बच्चों को करवाएं तो आप देखेंगे कंटिन्यूसली लॉन्ग टर्म तक करने से आपके बच्चों की हाइट इंक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है। जैसे भुजंगासन है, पवन मुक्तासन है, ताड़ासन है, त्रिकोण आसन है, ये आप करवाएं तो हाइट डेफिनेटली इंक्रीज होगी। एंड नेक्स्ट इज़ ओबेसिटी कम होती है, आप मोटापा कम कर सकते हैं इन आसन को करके। आपका जो थाइज का फैट है वो कम होता है, बेली फैट कम होता है एंड ब्लड सर्कुलेशन को प्रॉपरली रखता है। तो ये इसके बेनिफिट्स थे जो हमने रीड किए हैं। अब हम इसके कॉन्ट्रडिक्शन रीड कर लेते हैं, यानी विपरीत संकेत क्या है। किसी को अगर डायरिया की प्रॉब्लम है और हाइपरटेंशन है, बैक पेन से ग्रसित है, कोई माइग्रेन की प्रॉब्लम है किसी को, तो वो इस आसन को ना करें। जिन व्यक्तियों को सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हो उन्हें भी इस आसन को नहीं करना चाहिए। यानी ये दो विपरीत संकेत हैं कि जो लोग इन बीमारियों से ग्रसित हैं वो अवॉइड करें, वो इस आसन को ना करें। तो आई होप वीडियो आपकी हेल्प कर रहे हैं आपको अपनी प्रॉब्लम्स को दूर करने में, पोस्चरल जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको दूर करने में आपकी हेल्प कर रहे हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you, have a good day.